हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Lakshya Studios। तो आज हम इस Adobe Illustrator की क्लास में एक Optical Illusion क्रिएट करेंगे जो कि बहुत ही आसानी से हम क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले तो हम एक सर्कल ड्रॉ करते हैं इलिप्स टूल का यूज़ करके। यहाँ पे मैंने फील कलर ऑफ रखा है और जो आउटलाइन कलर है उसको ब्लैक रखा है। आउटलाइन की विड्थ अभी मैटर नहीं करेगी, तो यहाँ पे ये मैं हल्का सा ये छः रख देता हूँ, तो बाद में हम चेंज करेंगे तो इतना मैटर नहीं करेगा। शिफ्ट प्रेस करके मैंने एक सर्कल क्रिएट किया यहाँ पे और इसको मुझे क्या करना है, रोटेट करना है। तो आर प्रेस करता हूँ, ये देखिए यहाँ पे रोटेट की शॉर्टकट की हॉट की आर, और इसका centre point axis of rotation मुझे यहाँ पे चाहिए, तो ऑल्ट प्लस लेफ्ट क्लिक, तो ये पैनल ओपन हो जाएगा। और मुझे 10 डिग्रीज पे रोटेट करना है और कॉपी क्लिक करना है। देखिए 10 डिग्रीज और कॉपी, तो ये ऐसे, और कंट्रोल डी या कमांड डी अगर आप मैक यूज़ कर रहे हो प्रेस कीजिएगा तो ये पूरा इसका एक सर्कल कंप्लीट हो जाएगा कुछ इस तरह से। ये देखिए, और इन सबको सिलेक्ट कीजिए, इसको मैं पेज के अंदर लेके आता हूँ और थोड़ा ये देखिए कुछ इस तरह से। उसके बाद ये देखिए स्ट्रोक मैंने जैसे बोला था इसको बिल्कुल पूरा बढ़ा देते हैं, 100 एंटर, तो ये ऐसे दिखेगा। उसके बाद यहाँ पे जो आउटलाइन कलर है उसको मैं वाइट करता हूँ और हमें जाना है, ये देखिए यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी पैनल में। अगर यहाँ पे आपको नहीं मिल रहा है तो विंडो में जाके आप क्या कर सकते हो, ट्रांसपेरेंसी पैनल यहाँ से ऑन कर सकते हो ये। तो यहाँ पे ये देखिए, और यहाँ पे जो Blending मोड है उसको कीजिए एक्सक्लूजन, तो ये देखिए ये हमारा Optical Illusion या इल्यूजन क्रिएट हो गया। इसको क्यों इल्यूजन कहते हैं, जैसे हम इसको जूम करते जाएंगे, ये देखिए जूम जैसे करते जाएंगे वो बड़ा बड़ा होता जाएगा। ये देखिए ये मैं जूम कर रहा हूँ तो वो कंटिन्यू होता जा रहा है, ये देखिए ये, इसीलिए इसको Optical Illusion कहा जाता है। तो ये छोटी सी क्लास थी Adobe Illustrator की, लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग Optical Illusion यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। कुछ और भी शेप्स को लेके हम ट्राई करेंगे, लेकिन अभी के लिए ये ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग फन है, फन ट्यूटोरियल, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको ये पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर मेरा काम आपको पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी मेरा काम शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see when I see.